हेलो क्लास 11 वेलकम टू आवर चैनल जैनेत गुरू मैं हूँ आपका मेंट और आशितोष मिश्रा और आपकी लिए मैंने स्टार्ट किया है बहुत ही प्यारा बहुत ही इंट्रस्टिंग यूनिट जिसका नाम है साइटोलाजी तो साइटोलाजी में अभी तरह हमनों बहुत कुछ देख चुके हैं जैसे कि सेल मेंब्रेन, सेल वाल, एंडो मेंब्रेन सिस्टम जैसे कि एंडो प्लासमी रेटिकूलम, आपका फिर गॉल्गी आपरेटर्स, लाइसोसोम, वेक्यूल्स, फिर उसके बाद देखा हमने माइटो कॉंडिया, ठीक है, प्लास्टिट देख कुछ जांगे, ठीक है, ठीक है, तो मेरे हिसाब से जो इन्पॉर्टट लागा, वो में लिखके लाएं हूं तो चलिए देखते हैं कि अगया लिखा है कि साइटोस्कलेटन की डेफिनिशन लिखे लिखे लिए इधी नेटवर्क इस फाउंड इन साइटो प्लास्मिक मेट्रिक्स बेरी इन पर्टेंट इधी इस अ मैट्रिक्स में पाए जाता है नेक्स्का लेख है आबइसकाता नम क्या है माइक्रोट्रेंटी खालि माइक्रोट्यूबलर राणियर मेंट्रिक्स बानेत्विंश्ओं इन लॉट था माइक्रो टीबूल्स, माइक्रो फिलामेंट और इंटरमेडिट फिलामेंट, ठीक है, पहला है माइक्रो टीबूल्स, याद रखेगा, माइक्रो टीबूल्स जो है, वो ट्यूबिलीन प्रोटीन से मिलके बना होता है, यह बताया थे हमने लास्ट क्लास में आपको, इटेज म इच माइक्रो टुब्यूल है थर्टीन प्रोटो फिलामेंट यह डिरेक्ट याद रखेगा जितने भी माइक्रो टुब्यूल्स होते हैं उसके पास कितने प्रोटो फिलामेंट होते हैं इसका फंशन देख लिए प्रोटो टुब्यूल्स होते हैं जो कि हमें साइटो प्लास्म के मैट्रिक्स में पाए जाता है इसका दो दूसरा नाम है को है macrotubular lattice की याद रखेगा इसके बाद मैंने बता है इसके इनतर तीन कंपोनेंट होते हैं एक को बुलते है हम लोग माइक्रोट विलामेंट जीसरी को बुलते हैं枝 इंटरमीड़ेट फिलामेंट जीक है इसके बाद ही मैंने बता दिया आपको माइक्रो के बार में डायमेटर याद रखेंगा इसका पंचिस नानोमेटर क्या होता है अगलेटर ओगया इजी है यहां तक आगे देखिए माइक्रोफिलामेंट, ठीक है, इडिस मेड़ पाफ कॉंट्रक्टाइल प्रोटीन, एक्टीन, मैयसीन, मैंने लास क्लास में बताया था आपको, जब आप लोग वो, एक मेकेनिजम होता है, उसका नाम है, स्लाइधिंग फिलामेंट, ठीक है, आप लोग पढ़ेंगे, जब मुसल कॉंट्रक्शन पढ़ेंगे, तो उसमें पढ़ाउंगा राता है, तो उसमें देखेंगे, एक्टीन, मैयसीन, एक यत्र ? बोलते हैं, थिक प्रोटीन, कॉंट्र backटाइल प्रोटीन, को क्यों मैयसीन पढ़िए, made up of contractile protein, it is known as actin and myosin, diameter का कितना है, 7 nanometer, कितना है, 7 nanometer, वो कितना था, 25 nanometer, यह कितना है, 7 nanometer, function देखें, movement of plasma membrane, plasma membrane की movement में help करता है, contraction of muscle fiber, very important, contraction of muscle fiber, ठीक है, and third one is the chromosome movement during cell division, chromosome movement during cell division, cell division time, जो chromosome का movement होता है, उसमें भी यह micro filament help करते हैं, आपको क्या याद रखना है, आपको क्या याद रखना है, मैं बताता हूँ, micro filament, ठीक है, इसके पास कौन से contractile protein होते हैं, क्या नाम होता है, नाम क्या है, actin और myosin, actin thin होता है, myosin ठीक होता है, यह किसमें help करते हैं, muscle contraction में, साथ ही साथ, chromosome के movement, जब cell division में, chromosome का movement है, उसमें भी यह contractile protein help करते हैं, chromosome के movement हो गया, movement of plasma membrane, यह भी याद रखे गया, movement of plasma membrane, back चलते हैं पर, micro tubule, उसका diameter 25 nanometer, function क्या है, formation of nucleus spindle, and formation of cilia and flagella, यह clear हो गया, दो clear हो गया, last देखें, last में कुछ नहीं है, last it is a intermediate filament, it is a minute, इसका function जो है, maintenance of cytoskeleton, इसका size है, चाहिए diameter है, वो दोरों के बीच का है, मतलब कि, micro tubule से कम होगा, और micro filament से ज़्यादा होगा, बीच का है, ठीक है, इसलिए इसका नाम intermediate filament है, ठीक है, तो यह था आपका cytoskeleton के बारे में, जो थोड़ा सा मैंने, एक दो point ही extra लिखवा है, basically NCIT point of view से, ज़्यादा मैं, बाहर नहीं गया हूँ, तो इसके लिए इतना है काफी, इतना अगर आपको हो गया clear, आपको बस इतना clear होना चाहिए, कि cilia कि से मिलके बनता है, आप डिरेक्ट का हो लेंगे, कि हमारी topic को लेके और एक aspect कवर कर लिया हमने examination point of view से, ठीक है, तो आज के lecture के लिए इतना ही रखते हैं, मिलेंगे next lecture में, तब तक पढ़ते रहे हैं, question कीजिए और revision कीजिए, ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद,